नई वीडियोस देखने के लिए Shemaroo चैनल को सब्सक्राइब करें।
ओम मंगलम भगवान विष्णु, ओम मंगलम गरुड़ध्वज।
ठहरो, ये शादी नहीं हो सकती।
क्यों नहीं हो सकती?
तुम्हारी अपनी पत्नी होते हुए तुम दूसरी शादी नहीं कर सकते।
ऐसी बीबी क्या जो अपने पति की ना हो सके। इन्होंने मुझे सब कुछ बता दिया है, मैं अपनी मर्जी से ये शादी कर रही हूँ।
सुन लिया ना, चलो जाओ अब।
ऐसा मत कहो जी, आखिर मैं तुम्हारी पत्नी हूँ।
पत्नी और तू? <laughs> उमा, पत्नी तो वो होती है जो पति के सुख दुख में साथ दे, अपने पति के घर को स्वर्ग बनाए। उमा, औरत के काम से ही घर में बरकत आती है। जब वो झाड़ू लगाती है तो आने वाली मुसीबतें झाड़ू के तिनकों से टकरा कर वापस चली जाती है। जब वो चूल्हा जलाती है तो ईश्वर के नजर में वो तपस्या का चिराग माना जाता है और ईश्वर उसी घर में सुख की रोशनी बिखेरते हैं। जब वो कपड़े धोती है तो उन कपड़ों के साथ साथ उसकी तकदीर का मैल भी धुलकर साफ हो जाता है। औरत कहने को तो घर का काम करती है, लेकिन असलियत में वो अपना धर्म निभाती है, अपने हाथों से अपनी तकदीर, अपना मुकद्दर संवारती है। और एक तू है, तू जो अपना घर, अपना पति छोड़कर अपनी मां की गोद में पड़ी है।
ठीक है ठीक है, मैं तुझे देख लूंगी। चल बेटी।
नहीं माँ, तुम जाओ,
क्या मतलब?
मैं इनके साथ अपने घर जाऊंगी।
लगता है यहाँ आकर तू पागल हो गई है।
यहाँ आकर ही तो मुझे अकल आई है। अगर झूठी अकड़ में घर बैठी रहती तो ये दूसरी शादी कर लेते।
तो फिर जा जहन्नुम में, मर भिखारी के साथ।
तुम एक काम करो, तुम आगे निकल जाओ, मैं इन लोगों को समझा के आता हूं, नहीं तो ये बाद में गड़बड़ करेंगे। जाओ। अच्छा। <laughs> ये लेना और ये अपने नाटक कंपनी में बांट देना। और उनको कहना घर जाके सो जाओ।
हाँ, सबको सुला देता हूँ। बोलो श्री सत्यनारायण देव की जय।
नारायण देव की जय।
हेलो।
पिताजी, मैं लल्लू बोल रहा हूँ।
हाँ बोल बेटा।
क्या आइडिया बताया था आपने, तीर बिल्कुल निशाने पे जाके बैठा।
अच्छा, और उमा
उमा मेरे साथ आ गई।
क्या बात करता है? और शांता?
माँ जी जख्मी शेरनी की तरह छाती पकड़ के रह गई।
रहे नाम भगवान का।
वाकई रहे नाम भगवान का।
अच्छा सुन, वो कांटे वाली शेरनी आ रही, फोन रख दे। आओ कांटा ने शांता आओ। हाँ? ये तुम्हारी आंख में मगरमच्छ के आंसू? नहीं नहीं, मेरा मतलब है मैं आंसू।
क्या कहा?
आंसू नहीं तो क्या कीचड़ होगा। मेरी लाडली बेटी अपने ससुराल चले गए हो।
अरे रे रे रे, मतलब शैतानों की टीम आधी हो गई है ना? नहीं, मेरा मतलब है कि बहुत दिनों बाद अकल आई उसको, काफी दिन गुजार लिए उसने इस घर में। अगर पहले चली गई होती तो अब तक दो बच्चों की मां बन चुकी होती।
कैसे उल्टी सीधी बातें करते हो जी। अब मेरा क्या होगा? मेरी देखभाल कौन करेगा?
आंखों पे चश्मा लगा हुआ है और अकल की अंधी हो। इस घर में तीन तीन बहुएं हैं और जिसकी तीन बहुएं होती हैं वो आधी दुनिया की मालकिन होती है। अभी रोना धोना बंद करो, चेहरे का डिजाइन ठीक करो। रोते वक्त जरा ज्यादा भयानक लगती हो। चलो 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 चलो, जाओ आंसू पोंछो, चलो चलो। इतने सारे आंसू निकल कहां से रहे हैं? आंखों में नल लगा हुआ है क्या? चलो जाओ, चल चल चल।
मेरे लिए एक कप चाय लाओ।
जी सुनिए,
हाँ? अरे ये हार तो जाना पहचान लगता है। हाँ याद आया, ये सीता भाभी का है ना? हाँ, तुम्हारे पास कैसे है?
हाँ हाँ, ये हार उन्होंने ही मुझे तोहफे के तौर पे दिया है।
अच्छा अच्छा।
आप एक काम कीजिए ना, इस हार को बेचकर एक फोटो स्टूडियो खोल लीजिए और एक छोटा सा घर ले लीजिए।
हाँ? हाँ?
हाँ।
आओ बैठो। देखो उमा, पहली बात तो यह है कि ये हार बेचकर फोटो स्टूडियो तो दूर की बात रही, हम मकान भी नहीं खरीद सकते। दूसरी बात यह है कि किसी का दिया हुआ तोहफा भगवान के प्रसाद के बराबर होता है और प्रसाद को इंसान बेचा नहीं करते, है ना? तीसरी बात तो तुम जानती हो कि मैं एक ईमानदार और गैरतमंद आदमी हूं, हूं ना? तो मेरी प्यारी धर्मपत्नी, यह हार तुम ही पहना करो, इससे पति खुश होता है और पत्नी भी खूबसूरत लगती है।
Hi dad.
बेशरम, बेहया, तेरी इतनी हिम्मत है सिगरेट पी के बाप के मुंह पे फूंक रहा है।
अभी आपने हिम्मत देखी ही कहाँ है बाबूजी। अभी तो हर रोज मैं आपके सामने बैठकर शराब पीऊंगा, दुनिया भर के जुआरियों को घर में लाकर हर रोज जुआ खेलूंगा, इस घर को गिरवी रखवा दूंगा और जब भी कभी तबीयत घबराएगी तो किसी मुन्नी बाई के कोठे पर जाकर अपना दिल बहलाऊंगा। वाह बाबूजी वाह, क्या मिलिट्री वाला हाथ मारा है। इसे कहां छुपा रखा था? इसी की तो जरूरत है। आज पहली बार आपने इस घर में हाथ उठाया है, इसे उठाए रहने दीजिए। ये आज तक नीचे था, इसीलिए इस घर की बुनियादों में अशांति की दिमक लग गई थी। इसे उठाइए और जोर से घुमाइए और और इस घर की उजड़ती हुई दुनिया को फिर से बसा लीजिए बाबूजी, फिर से बसा लीजिए। आज एक सोया हुआ शेर जागा है, इसे जागा ही रहने दीजिए। ये लीजिए अपनी मशीन गन और भून के रख डालिए इस घर की अशांति को। हाँ बाबूजी लीजिए और भून के रख डालिए इस घर की अशांति को, भून के रख डालिए।
आज बेटे तूने मेरे मन में सोए हुए धनराज को जगाया है, धनराज के अंदर सोए हुए मर्द को जगाया है। अब नहीं सोएगा वो। रहे नाम भगवान का।
मुझे माफ कीजिए, मुझे माफ कीजिए, भगवान के लिए मुझे माफ कीजिए।
माफ कर दूं? मैंने इस घर की नैया चलाने के लिए तुम्हारे हाथों में दी, तुमने उस नैया को तूफान के मझधारों में पहुंचा दिया। मैंने तुम्हें देवी समझकर इस घर का सुकून लाकर तुम्हारे चरणों में रखा और तुमने महाकाली बनकर अपनी बहू बेटी की बलि चढ़ाना शुरू कर दी। लानत है तुम पर।
बोलो और बोलो, और गालियां दो अपनी बहू के सामने, अपने बच्चों के सामने, ताकि वो भी तुम्हारी तरह मुझे डंडे मारने शुरू कर दे।
चुप, बकवास बंद। इंसान की इज्जत और जिल्लत उसके अपने करतूतों से होती है। जुल्म की लाठी से अगर दुनिया का सर झुकाने की कोशिश करोगी तो खुद का सर टूटकर अपनी कदमों में गिर जाएगा। जाओ अंदर जाओ, वरना लाठी मार मार के सारा जिस्म नीला कर दूंगा। जाओ अंदर, जाओ। जाती हो वरना मारूंगा भी। और तुम सीता, तुम पढ़ी लिखी हो ना, समझदार हो, इस घर के माहौल को समझती हो ना, तुम ही घर छोड़ के जा रही थी। चलो बस, रोना धोना बंद। ऐसी हालत में बच्चियां रोया नहीं करती, वरना होने वाले बच्चे की सेहत पर बुरा असर पड़ता है। चलो जाओ पर, और जब तक हम ना कहें नीचे नहीं आना। जाओ पर, जाओ पर। और गंगा, तुम आज ही 4 नौकर और एक बावर्ची का इंतजाम करो।
जी मैं।
ये हमारा हुक्म है। जाओ। और ये क्या है, मेरी बहू पोटली लेके जा रही थी। जाओ, जाओ अंदर, जाओ अंदर।
दादाजी।
नहीं, आज से रोना धोना बंद। अरे इधर आओ। तुमको बड़ों के मुंह लगना किसने सिखाया? बोला इसने। अच्छी बात है, अभी तो तुम काम पे जाओ, मैं शाम को तुम्हारी खबर लूंगा। ठीक है ठीक है, चलो। यार आप तुम सास की लकड़ी तोड़ती हो, अगर आइंदा ऐसी हरकत की तो सर तोड़ दूंगा। चलो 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 अंदर जाओ, चलो।
अरे वाह दादाजी, आपने तो कमाल ही कर दिया। सुबह के नाश्ते में क्या खाया था आपने?
ए, तुम लोगों की भी जबान बहुत लंबी होती जा रही है। हाँ? चलो चलो अंदर जाओ, किताब उठाओ और पढ़ना शुरू करो। चलो आप, चलो नहीं तो मारूंगा। चलो आप। भगवान तेरा लाख लाख शुक्र है, आज मेरी जरा सी हिम्मत ने इस घर की डूबती हुई नैया को बचा लिया। तेरे नाम भगवान का, मुंह काला हुआ शैतान का।
क्या हुआ?
पिताजी, सीता दीदी को लड़का हुआ है।
लड़का? अरे रे बेटी, शांता, शांता, अरे शांता, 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 सीता के लड़का हुआ है।
तो मैं क्या करूं? जाओ जाकर अकेले खुशियां मनाओ।
अरे भगवान, इतनी खुशी का मौका है, गुस्सा थूक दे और बाहर आजा, आजा आजा।
नहीं, मैं तुम्हारे लिए मर चुकी हूँ, ये मेरी समाधि है।
तुम क्या समझती हो मुर्गा आजान नहीं देगा तो सुबह नहीं होगी? जिद्दी, नीम चढ़े हुए करेले की औलाद, तो फिर मारो नालायक।
दादाजी,
क्या है
पिताजी, 2 दिन से कुछ नहीं खाया माँ जी ने।
इसने 2 साल भूखा मरने दो उसको।
नहीं बाबूजी, प्लीज दादाजी, प्लीज ना दादाजी।
नहीं दादाजी प्लीज, दादी को खिलाओ ना।
दीपा, याद है तुमने एक दिन कहा था मेरे जीने से तुम्हें खुशी होगी? तो आज मैं तुमसे पूछना चाहता हूं, क्या वाकई तुम मुझे खुश देखना चाहती हो?
हाँ बिल्कुल।
तो क्या तुम मुझसे शादी करोगी? समझा, मैं शादीशुदा हूं इसलिए शायद तुम झिझक रही हो, लेकिन फिक्र मत करो, मैंने तलाक लेने का फैसला कर लिया है।
राम।
हाँ दीपा, अब बिना सहारे के मुझसे जिया नहीं जाता। अगर तुमने इनकार कर दिया तो जिंदगी बेमकसद हो जाएगी। मैं वाकई खुदकुशी करके जिंदगी का खात्मा कर दूंगा।
लेकिन राम, मैं भी तो औरत हूं ना। सोचने के लिए, जिंदगी के फैसले करने के लिए मुझे भी कुछ वक्त चाहिए।
ठीक है, सोच लो, मैं तुम्हारे जवाब का इंतजार करूंगा।
अरे दीपा जी, आप बैठिए, क्या देख रही हैं?
मैं देख रही हूँ कि आज के मॉडर्न जमाने में पति को भगवान की तरह पूजा जा रहा है,
जमाना कैसा भी हो दीपा जी, मगर हिंदुस्तानी औरत हिंदुस्तानी सभ्यता के अनुसार हमेशा अपने पति को भगवान का ही दर्जा देती है।
मगर पति अपनी पत्नी को देवी का दर्जा नहीं देता, ऐसा क्यों?
इस क्यों का जवाब मेरे पास नहीं है।
सीता जी, आज आपका ये रूप देखकर मेरा दिल भर आया। दरअसल मैं आपको कुछ बताने आई हूँ, जरा दिल थाम कर सुनिएगा। ये आप अपने पति को जो इतना बड़ा दर्जा दे रही हैं, उसकी पूजा कर रही हैं, आज आपके इसी पति ने दूसरी शादी करने का फैसला किया है।
आप सचमुच देवी हैं। इस मंदिर में राम की जगह आपकी मूर्ति होनी चाहिए थी। आज आप जैसी देवियों की वजह से हमारे देश का सर ऊंचा है, हमारी संस्कृति अमर है। मुझे पूरा विश्वास है आपका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। सीता, मैं तुम्हें प्रणाम करती हूँ, तुम महान हो।